नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Aviral Times न्यूज़ चैनल में। दोस्तों, अमेरिका स्थित भारतीय मूल के एक पत्रकार ने आरोप लगाया है कि नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी की हालिया यात्रा के दौरान सैम पित्रोदा से बांग्लादेश के हिंदुओं के बारे में सवाल पूछने पर राहुल के समर्थकों ने उनके साथ बदसलूकी की और फोन छीनकर इंटरव्यू को डिलीट कर दिया। वॉशिंगटन डीसी में रह रहे पत्रकार रोहित शर्मा ने इंडिया टुडे के लिए लिखे आलेख में घटना की जानकारी साझा की। रोहित ने लिखा कि राहुल के डलास दौरे के वक्त एक साक्षात्कार के लिए मैंने ओवरसीज कांग्रेस प्रमुख सैम पित्रोदा से वक्त मांगा। मैं सैम के साथ पहले भी साक्षात्कार कर चुका था। मेरा अनुमान था कि इसमें कोई मुश्किल नहीं होगी। सैम ने राहुल गांधी के पहुंचने से पहले मुझे अपने विला पर बुलाया, जहां पहले से करीब 30 लोग मौजूद थे। मैंने सैम के साथ साक्षात्कार शुरू किया। शुरुआती चार सवालों के जवाब सैम ने सहजता से दिए। इसके बाद मैंने पूछा कि क्या राहुल अमेरिका सांसदों के सामने बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ हो रहे अत्याचार का मुद्दा उठाएंगे? सैम इस सवाल का जवाब दे ही रहे थे कि वहां मौजूद लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया। रोहित के अनुसार राहुल के इन समर्थकों ने सवाल को विवादित बताते हुए वीडियो डिलीट करने की मांग की। उन्हें कई घंटे बंधक बनाकर रखा गया। बाद में उनका फोन छीन लिया और खुद इसे डिलीट करने का प्रयास किया। फोन के फेस रिकॉग्निशन से खुलने के कारण लोगों ने रोहित को पकड़कर जबरन उनके चेहरे के सामने फोन रखकर उसे अनलॉक किया और साक्षात्कार वाला वीडियो डिलीट कर दिया। इस दौरान सैम पित्रोदा चुपके से राहुल को रिसीव करने एयरपोर्ट चले गए। रोहित ने लिखा, विडंबना यह है कि राहुल गांधी ने अमेरिकी प्रेस क्लब के सदस्यों के सामने यह बात रखी कि कैसे भारत में वर्तमान सरकार के दौरान पत्रकारिता की आज़ादी कम हुई है, जबकि उनकी टीम ने मेरी आवाज़ खामोश करने की कोशिश की। ऐसा लगता है कि प्रेस की आज़ादी की जो बातें वह करते हैं वह खुद उनकी टीम के लिए मायने नहीं रखती।